अगर आप नेचुरल गैस में शौट टम के लिए ट्रेड इंट करते हो और नहीं जानते कहा पर करना चाहिए कहा पर सेलिंग करना चाहिए और क्या स्टॉप लॉस होना चाहिए और क्या टारगेट रहेगा तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखे नमस्कार दोस्तों मैं आनिल आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल टेकनिकल ट्रेडिंग में बहुत की जिसका टारगेट अचीव हो गया है और आपने इस लेवल्स पर ट्रेडिंग की होगी तो आपने अच्छी खासी अर्निंग जनरेट की होगी फ्रेंज आप अगर इस वीडियो को देखना चाहते हो तो आप हमारी वीडियो लिस्ट में जाके देख सकते हो फ्रेंज वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट अगर आप इस चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर कर लेना ताकि आने वाली वीडियो की लेटस्ट अपडेट आपको लगाता मिलती रहे फ्रेंज इस वीडियो में हम आपको जो लेवल्स प्रूवाइड करते हैं इसकी मार्केट अक्सर रिस्पेक्ट करता है तो हो सके तो इन लेवल्स को नोट डाउन करके रखे ताकि इन लेवल्स से आपकी ट्रेडिंग में हेल्प हो सके फ्रेंज आपसे रिक्व इसका latest high post हुआ है 304 रुपे और इसका latest law post हुआ है 187 रुपे fundamental view की बात की जाये तो घर्टी बढ़ती हुई व्याजदरे और चायना की और से demand और supply geopolitical tension और dollar index में उतार चड़ाव और news इन सारी बातों का असर natural gas के उपर देखने को मिल सकता है important support की बात की जाये तो support यानि ऐसे levels जहां से price उपर की तरफ जा सकता है पहला support 224 रुपीज दूसरा support 205 रुपीज और तीसरा support 187 रुपे के आसपास दिखाई दे रहा है अगर price इन support को तोड़के निचे की तरफ breakout देता है और sustain रहता है तो बजार में आपको और भी मंदी देखने को मिल सकती है इस बात का ध्यान जरूर रखे अगर ऐसा होता है तो यही support बाद में resistance का काम करेंगे important resistance की बात की जाये तो resistance यानि ऐसे levels जहां से price निचे की तरफ आ सकता है पहला resistance 250 रुपीज दूसरा resistance 268 रुपीज और तीसरा resistance 286 रुपे के आसपास दिखाई दे रहा है अगर price in resistance को तोड़के उपर की तरफ breakout देता है और sustain रहता है तो बजार में और भी तेजी देखने को मिल सकती है इस बात का ध्यान जरूर रखे अगर ऐसा होता है तो यही resistance बाद में support का काम करेंगे Very long term यानि मन्थली चार्ट पे train की बात की जाए तो, train, negative दिखाए दे रहा है, long term यानि weekly चार्ट पे train की बात की जाए तो, train, positive दिखाए दे रहा है, तो करना क्या चाहिए आइए देखते है, इस से पहले, friends आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प्ल सा लाइक भी जरूर कर लेना, friends जो buy करना चाहते हैं, उनके लिए सलाह रहे, buy on dip की strategy अपनाए, फिलहाल बाजार अभी positive दिखाए दे रहा है, कर्ट प्राइस पर buy side का risk reward ratio देखे तो, risk 12 रुपे और reward 14 रुपे के हिसाब से risk reward ratio दिखाए दे रहा है, अगर आप bind करना चाहते हैं, तो bind level जो है, कर्ट प्राइस, 236 रुपे से 12 रुपे निचे यानि 224 रुपे के आसपास bind करे, target रहेगा 250 रुपे, अगर ये target अचीव होता है, तो second target रहेगा 260 रुपे, और इसके लिए stop loss रहेगा 223 रुपे, और friends stop loss जरूर लगाए, बिन stop loss की trade करना बहुत हानिकार हो सकता है, अगर आपने top level पे already buy किया है, तो आपकी total quantity में से 30% quantity, 224 रुपे के आसपास average करे, अगर बजार इससे भी निचे चला जाता है, तो आप 205 रुपे के आसपास 30% quantity average करे, friends averaging करने के लिए trend का आपके favor में होना बहुत जरूरी होता है, और long term यानि weekly chart पर trend की बात की जाए तो trend, negative, दिखाए दे रहा है इस बात का भी ध्यान जरूर रखे, जो सेलर है उनके लिए सलाह रहेगी, trading avoid की strategy अपनाए, फिलहाल बजार अभी positive, दिखाए दे रहा है, current price पर sales side का risk reward ratio देखे तो risk 14 रुपे का दिख रहा है, और reward 12 के हिसाब से risk reward ratio दिखाए दे रहा है, अगर आप selling करना चाहते हैं, तो selling level जो है, current price 236 रुपे से 14 रुपे उपर, यानि 250 रुपे के आसपास selling करे, target रहेगा 224 रुपे, अगर ये target अचीव होता है, तो second target रहेगा 205 रुपे, और इसके लिए stop loss रहेगा 251 रुपे, और friends stop loss जरूर लगाए, बिना stop loss की trade करना बहुत हानिकारक हो सकता है, अगर आपने lower level पे already sale किया है, तो आपकी total quantity में से 30% quantity, 250 रुपे के आसपास average करे, अगर बजार इससे भी उपर चला जाता है, तो आप 268 रुपे के आसपास 30% quantity average करे, जैसे कि हमने पहले भी बताया, averaging करने के लिए trend का आपके favor में होना बहुत जरूरी होता है, और long term यानि weekly chart पर trend की बात की जाये तो trend, negative, दिखाए दे रहा है इस बात का भी ध्यान जरूर रखे, अभी के लिए overall trend positive रहेगा, buy on dips, करके चले ल 268 रुपीस के target देखने को मिलेंगे, friends आपके लिए एक जरूरी disclaimer है, friends अगर आप इन levels पे trade करना चाहते हो तो आपके financial expert की राय जरूर ले, ताकि आपको कोई बड़ा नुकसान ना हो और इस financial market में सही और गलत की समझदारी जरूर रखे, और आपके profit and loss की जिम्मेदारी ख बरूर करें उसके बाद ही trading करें, और friends आप अपनी knowledge के लिए कुछ channel है उन पर जाकर उनकी वीडियो देख सकते हो, जैसे की गौरफ सेथियास online commodity classes, gold, silver, forecasting, stock market, चर्चा, investors और wealth creation, सहज info, short formula, smart trading academy, R.V.E.S. strategy, gold price today news, market investment, gold IQ, investing with yarsh, share market charts indication, intelligence, investment and trading commodity, इन सारे channel पर widget कर सकते हो और उनकी trading, analysis समझ कर अपनी trading को perfect बना सकते हो, और अपना success ratio बढ़ा सकते हो, लेकिन friends आपको strict advice रहेगी, आप किसी पर blandily, विश्वास ना करे फिर चाहे हम हो या कोई और हो, friends पहिले सीखिये और समझिये, और लगातार practice करे, paper trading करे, जब आपको लगे है हामे कर सकता हूँ, तभी trading करनी चाहिए, अगर आपका कोई सवाल हो या कोई राय हो तो comment box में जरूर लिखे, और आपने अभी तक इस channel को subscribe नहीं किया है तो subscribe और like जरूर करे, साथ में घंटी के bell icon को all पे set करना न भूले, ताकि आने वाली वीडियो की latest update आ कर दो